हेलो फ्रेंड्स, मैं Sushma Kohad, welcome to my channel. Friends, आज मैं आपके लिए एक बहुत ही सुंदर और बहुत ही आसान डिज़ाइन लेकर आई हूँ। आज मैं आपको डिज़ाइन बनाना सिखाऊँगी कि ये डिज़ाइन कैसे बनाया गया है। फ्रेंड्स, इस डिज़ाइन को आप जेंट्स, लेडीज़ और बच्चों के किसी भी प्रोजेक्ट पर अप्लाई कर सकती हैं। सभी प्रोजेक्ट पर ये डिज़ाइन बहुत ही सुंदर लगता है। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए आपको चार के मल्टीपल फंदे लेकर एक फंदा एक्स्ट्रा लेना होगा, तो ये डिज़ाइन आपके प्रोजेक्ट पर इस तरह से एडजस्ट हो जाएगा। चार के मल्टीपल देखिए, चार फंदे गिन लीजिए, फिर से चार, फिर से चार, इस तरह से करते हुए लास्ट में आपका एक फंदा होना चाहिए। ये डिज़ाइन सीधी साइड से शुरू होता है और सिर्फ दो सिलाइयों में कंप्लीट हो जाता है। इस डिज़ाइन को शुरू करने से पहले उल्टी साइड से इसमें हमें एक बेसिक रो बनानी पड़ती है, इसलिए आपको जो भी फंदे बढ़ाने हों तो पहले सीधी साइड से फंदे बढ़ा लीजिए, फिर उल्टी साइड से एक बेसिक रो बना के सीधी साइड से डिज़ाइन शुरू हो जाएगा। तो चलिए देखते हैं कि ये डिज़ाइन कैसे बनाया गया है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने लिए हैं सत्रह फंदे, चार के मल्टीपल करके और एक फंदा एक्स्ट्रा लिया है। फंदे डालने के बाद सीधी साइड से एक सिलाई इस पे मैंने उल्टी बनाई है, उल्टी साइड है और यहाँ से हम इसकी एक बेसिक रो बनाएंगे। तो आपको जो भी फंदे बढ़ाने हों बॉर्डर के बाद सीधी साइड से फंदे बढ़ाकर उल्टी साइड से ये सिलाई आपको ज़रूर बनानी होगी, तभी आपका ये डिज़ाइन सही से एडजस्ट हो पाएगा। तो ये देखिए, पहला फंदा इसका हम सीधा बनाएंगे, धागे को अपनी तरफ करेंगे और तीन फंदे उल्टे बनाएंगे, एक, दो और ये तीन। अब यही चार फंदे का डिजाइन फिर से बनाना है, तो धागे को पीछे ले जाएंगे, एक फंदा ये सीधा बनाएंगे, फिर धागा अपनी तरफ करेंगे और तीन फंदे उल्टे, एक, दो और ये तीन। फिर से धागे को पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा बनाएंगे, फिर धागा अपनी तरफ करेंगे और तीन फंदे उल्टे, एक, दो और ये तीन। फिर से धागे को पीछे करेंगे और डिजाइन को रिपीट करना है। तो एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ करेंगे और तीन फंदे उल्टे बनाएंगे, एक, दो और ये तीन। आपके जितने भी फंदे हों यही चार चार फंदे का डिजाइन बनाते जाइए, लास्ट में एक फंदा बचेगा, इसे सीधा ही बना दीजिए। इस सिलाई को हमें सिर्फ डिजाइन को स्टार्ट करते टाइम पहली बार बनाना होगा, उसके बाद ये सिलाई हमारी रिपीट नहीं होगी। अब आ जाइए इसकी सीधी साइड पर और डिजाइन की पहली सिलाई पर। डिजाइन की पहली सिलाई को आप ध्यान से देखिए, पहले फंदे को आप उतार भी सकती हैं और उल्टा बना सकती हैं। तो पहले फंदे को उल्टा बनाएंगे, अब धागे को पीछे करेंगे। ये जो तीन फंदे हमने उल्टी साइड पर उल्टे बनाए थे ये हमारे यहाँ पर सीधे होंगे। इन तीन फंदे पर हमारा ये जो डिजाइन है ये बनेगा। इसे आप ध्यान से देखिए, तीन में से पहले फंदे को इस तरह से आप सीधा बना दीजिए। अब ये जो दो फंदे हैं, इसे छोड़कर इस वाले फंदे में धागे को आपको पीछे ही रखना है। और देखिए, ऐसे ये जो फंदा है इसके बीच में से, जो सिलाई के ऊपर फंदा है, इसी के बीच में से ऐसे सिलाई डालेंगे और इसको हम पहले यहाँ सीधा बना देंगे। इस फंदे को हल्का सा लूज रखिए। अब ये वाला जो फंदा है, इसमें ऐसे सिलाई डालेंगे और इसको भी सीधा बुन देंगे और दोनों फंदे एक साथ उतार देंगे। अब ये जो चार फंदे का डिजाइन बनाया है, इसी को बार बार रिपीट करना है। तो धागा अपनी तरफ करेंगे, एक फंदा सीधा बनाएंगे, फिर धागे को पीछे ले जाएंगे। ये जो तीन फंदे हैं, इसके पहले फंदे को ऐसे सीधा बुन देंगे। अब ये जो दो फंदे हैं, इसे छोड़ देंगे, इस फंदे को ऐसे लेंगे और इसको पहले हम सीधा बुन देंगे। इस फंदे को हल्का सा लूज रखेंगे। अब इस फंदे में ऐसे सिलाई डाल लेंगे और इसे भी सीधा बुनेंगे और दोनों को एक साथ उतार देंगे। फिर से धागा अपनी तरफ करेंगे, एक फंदा उल्टा बनाएंगे, धागे को पीछे ले जाएंगे, तीन फंदे में से पहले फंदे को सीधा बुन देंगे। अब ये जो दो हैं इसे छोड़ देंगे, इस वाले फंदे को पहले हम सीधा बनाएंगे, इस फंदे को लूज रखेंगे। अब आगे से सिलाई डालकर इस फंदे को भी ऐसे सीधा बनाएंगे और दोनों को उतार देंगे। फिर धागा अपनी तरफ कर लेंगे और देखिए एक फंदा हम ये उल्टा बनाएंगे। फिर से धागे को पीछे करेंगे, तीन में से पहले फंदे को सीधा बनाएंगे। अब बच गए हमारे ये दो, इसे छोड़ देंगे, इस फंदे में आगे की साइड से सिलाई डालेंगे, इसको ऐसे सीधा बुन देंगे। ये फंदा आपका लूज होना चाहिए। फिर इस फंदे में सिलाई डालेंगे और इसे भी सीधा बना देंगे और दोनों को उतार देंगे। आपके जितने भी फंदे हों, यही चार चार फंदे का डिजाइन जो आपका है रिपीट करते जाइए। लास्ट का एक फंदा होगा, इसे उल्टा बना दीजिए। पहली सिलाई डिजाइन की कंप्लीट हो गई है। अब आ जाइए इसकी दूसरी सिलाई और उल्टी साइड पर। ये डिजाइन हमारा उल्टी साइड से भी बनता है, तो उल्टी साइड की सिलाई को आप ध्यान से देखिए। पहले फंदे को सीधा बनाइए, फिर धागे को अपनी तरफ करेंगे। इन तीन फंदे पर हमें फिर से डिजाइन बनाना है। तो देखिए ये जो इसका पहला फंदा है, इसे हम ऐसे उल्टा बुन देंगे। अब इस फंदे को तो छोड़ देंगे। इस फंदे में देखिए एक तो हम ऐसे सिलाई डालकर उल्टा बुनते हैं, ऐसे नहीं बनाना है। आगे की साइड से ऐसे इस फंदे के बीच में से ऐसे सिलाई निकालेंगे, इसको हम ऐसे उल्टा बुनेंगे। और फिर देखिए ये वाला जो फंदा है इसको लेंगे और इसे भी हम उल्टा बुनकर उतार देंगे। फिर से डिजाइन को रिपीट करेंगे, धागा पीछे, एक फंदे को सीधा बना देंगे, धागा अपनी तरफ करेंगे, तीन में से पहले फंदे को ऐसे उल्टा बना लेंगे। अब देखिए इसे छोड़ देंगे, आगे की साइड से ऐसे सिलाई डाल लेंगे, इसको हम ऐसे उल्टा बुन देंगे। फिर इस फंदे को लेंगे और इसे भी बुनकर उतार देंगे। फिर से देख लीजिए ध्यान से, धागा पीछे ले जाएंगे, एक फंदा ये सीधा, धागा अपनी तरफ, तीन का पहला फंदा उल्टा बनाएंगे। अब इस फंदे को छोड़ देंगे और देखिए इस फंदे को छोड़ के आगे वाली साइड से इस फंदे में से ऐसे सिलाई लेंगे, इसको पहले उल्टा बनाएंगे। फंदे को हल्का सा लूज रखिए तभी आपका डिजाइन अच्छा बनेगा। फिर इस फंदे को लेंगे और इसे उल्टा बुन देंगे और दोनों को उतार देंगे। फिर से देख लीजिए, धागा पीछे करेंगे, एक फंदा ये सीधा, धागे को अपनी तरफ करेंगे, तीन में से पहला फंदा उल्टा बनाएंगे। अब इसे छोड़कर इस वाले फंदे में आगे से ऐसे सिलाई लेंगे, इसे हम उल्टा बुन देंगे। अब इसे इतना लूज रखेंगे। अब इस फंदे को लेंगे और इसे भी उल्टा बुनेंगे और उतार देंगे। लास्ट का फंदा इसका हम सीधा बनाएंगे। दो सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई हैं। हमें इसकी यही दो दो सिलाइयाँ बार बार रिपीट करते जाना है। जब इसकी सात से आठ सिलाइयाँ आपकी बन जाएंगी तब आपका डिजाइन ये इस तरह से उभर कर आना शुरू हो जाएगा। तो चलिए इसकी नेक्स्ट बार की स्टार्टिंग आपको बता देती हूँ ताकि आगे रिपीट करने में आपको कोई प्रॉब्लम ना हो। पहला फंदा इसे एस टीचर उतार भी सकती हैं। तो एक फंदा उल्टा, धागा पीछे करेंगे। अब इन तीन फंदे पर डिजाइन बनाना है, तो तीन में से पहले फंदे को ऐसे सीधा बना देंगे। अब देखिएगा इस फंदे को तो छोड़ देंगे और इस वाले फंदे में धागा आपका पीछे रहे और देखिएगा ऐसे इसमें हम सिलाई डालेंगे, इसको हम इस तरह से सीधा बुन देंगे। फिर इस फंदे में सिलाई डालेंगे और इसे सीधा बनाएंगे और दोनों को उतार देंगे। फिर से धागा अपनी तरफ करेंगे, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे और अब देखिएगा इस फंदे में हम पहले इसको हमने पहले बनाना है, तो इस फंदे में हम देख लीजिएगा ये जो सिलाई के ऊपर है इसी फंदे के बीच में से ऐसे सिलाई डालनी होती है और इसको पहले सीधा बनाएंगे। ये फंदा आप इतना लूज रखिए, फिर इस फंदे को भी सीधा बनाइए। जब दोनों फंदे बन जाएं तो दोनों को एक साथ उतार दीजिए। फिर से डिजाइन को रिपीट करेंगे। तो ये देखिए एक फंदा हम ये पहले उल्टा बनाएंगे, फिर धागे को पीछे करेंगे। तीन में से पहले फंदे को तो हम ऐसे ही सीधा बना देते हैं, फिर जब ये दो होते हैं तो इस दो में से इसको छोड़ देते हैं और इस वाले को ऐसे पहले सीधा बनाते हैं, फिर इस वाले को, दोनों को सीधा बना के उतार देंगे। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे, एक फंदा ये उल्टा बनाएंगे, धागा पीछे, एक फंदे को ऐसे ही सीधा बनाएँगे, फिर एक को छोड़ के जो तीसरा फंदा है इसको पहले सीधा बुनेंगे, फिर इसको बनाएँगे और दोनों को उतार देंगे। धागा अपनी तरफ़ करके लास्ट का फंदा उल्टा। उल्टी साइड से भी आप एक बार फिर से देख लीजिए ताकि इसको रिपीट करने में आपको कोई प्रॉब्लम ना आए। पहला फंदा एस्टिच है, इसे उतारिए या सीधा बनाइए। फिर धागा अपनी तरफ़ करेंगे, तीन में से पहले फंदे को ऐसे ही उल्टा बनाएँगे। अब ये जो दो फंदे हैं देखिए आगे से सिलाई डालेंगे, इन्हें हमें उल्टा बुनना है, लेकिन आगे से सिलाई डालकर इसको पहले उल्टा बुन देंगे, फिर इस फंदे को लेंगे और इसे भी उल्टा बुनेंगे और उतार देंगे। फिर धागा पीछे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ़, तीन में से पहले फंदे को ऐसे ही बनाएँगे। अब इसे छोड़ देंगे और देखिए ऐसे आगे से सिलाई लेंगे, इसको पहले उल्टा बुन देंगे, फिर इस फंदे को लेंगे, इसे भी बनाएँगे और उतार देंगे। फिर धागा पीछे, एक फंदा सीधा, फिर से ध्यान से देख लीजिए, तीन में से पहला फंदा ऐसे ही बना देंगे। अब इसे छोड़ देंगे और देखिए यहाँ से ऐसे सिलाई डाल लेंगे, इसको हम पहले उल्टा बुनेंगे, ये फंदा लूज होना चाहिए, फिर इसे लेंगे, दोनों को उल्टा बुनने के बाद उतार देंगे। धागा पीछे, एक फंदा ये सीधा, फिर धागा अपनी तरफ, तीन का पहला फंदा ऐसे ही बना देंगे, फिर बीच वाले को छोड़कर लास्ट के तीसरे फंदे को पहले उल्टा बुनेंगे, फिर इसको ऐसे और एस स्टिच को फिर से हम ऐसे सीधा बुन देंगे। मैंने इसकी जो दो दो सिलाइयाँ हैं दो बार आपको रिपीट करके दिखाई हैं। इन्हीं दो दो सिलाइयों को जब आप बार बार रिपीट करके जाएंगी तो आप देख सकते हैं चार सिलाइयों में भी ये थोड़ा सा आपको डिजाइन दिखना शुरू हो गया है। जब आप इन्हीं सिलाइयों को रिपीट करेंगी तो इस तरह से ये आपका डिजाइन उभर कर आ जाएगा और बहुत ही सुंदर लगेगा। तो फ्रेंड्स, अगर आपको डिजाइन पसंद आया हो, मेरा बताने का तरीका पसंद आया हो तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने सभी फ्रेंड्स ग्रुप में इसे शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आने वाले सारे वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सकें और आप मेरे चैनल के सारे वीडियो सबसे पहले देख सकें। Thank you.